नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे खिलाड़ियों के बारे में बताने वाला हूं जो कि इंडिया वर्सेस श्रीलंका सीरीज में टीम इंडिया की तरफ से दोस्तों काफ़ी ज़्यादा नाम कमा सकते हैं और ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए भी अपनी जगह फिक्स कर सकते हैं। जी हां, आपको बता दें टीम इंडिया दोस्तों कल ही श्रीलंका से ओडीआई मैच अपना पहला खेलने वाली है। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि ये मैच आप सभी को शाम को तीन बजे से देखने को मिलेगा। जी हाँ, आपको बता दें टीम इंडिया पूरी तरह से इस मैच के लिए तैयार है, लेकिन तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि यहां पर अच्छी फॉर्म कर सकते हैं और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए भी अपना नाम जुड़वा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं पहले प्लेयर की। पहले नंबर पर हमारी इस लिस्ट में प्लेयर जो है वो है पृथ्वी शाह। हमने देखा पृथ्वी शाह कितनी धांसू फॉर्म में है। हमने देखा पृथ्वी शाह ओपनिंग के लिए टीम इंडिया में बहुत ज़्यादा मज़ेदार प्लेयर हैं और इसी वजह से दोस्तों कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि पृथ्वी शाह अपनी फॉर्म को दिखाते हुए एक बार फिर से ओडीआई सीरीज में अगर अच्छे रन बना जाते हैं तो यकीन मानिए कि पृथ्वी शाह पूरी तरह से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए सबसे बेस्ट प्लेयर माने जाएंगे और इनकी जगह ना सिर्फ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बल्कि टेस्ट मैच और इसके अलावा हमेशा के लिए ओडीआई में भी टीम इंडिया में फिक्स। और पृथ्वी शॉ को सहवाग से भी कंपेयर किया जा रहा है तो साफ है कि पृथ्वी शॉ जरूर नाम कमाने वाले हैं। अगर हम बात करें दूसरे नंबर के प्लेयर की तो दूसरे नंबर का जो प्लेयर है वो है सूर्य कुमार यादव। जी हां, आपको बता दें सूर्य कुमार यादव टीम इंडिया के लिए एक इंटरनेशनल मैच खेल चुके हैं, लेकिन वहां पर उन्होंने जबरदस्त फॉर्म तो दिखाई थी लेकिन वो मायने नहीं करता। अब दोस्तों इनको यहां पर अगर अच्छी फॉर्म दिखाएंगे तो ही ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए अपनी टिकट कटवा सकते हैं। वैसे सूर्य कुमार यादव भी बहुत अच्छी फॉर्म में, हमने देखा कि आईपीएल में भी हाल ही में उनके बल्ले से भी खूब धांसू रन निकले हैं और ऐसा लगता है कि सूर्य कुमार यादव भी टीम इंडिया में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे और ये भी अपना टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए टिकट कटवाएंगे। अगर हम बात करें थर्ड नंबर के प्लेयर की तो थर्ड नंबर पर हैं, जी हां, गेंदबाज को हमने यहां पर रखा है और वो है भुवनेश्वर कुमार। टीम इंडिया के दोस्तों श्रीलंका दौरे पर उप कप्तान भुवनेश्वर कुमार भी बहुत अच्छी फॉर्म में हैं और ये जिस तरह की गेंदबाजी करते हैं यकीन मानिए टीम इंडिया को हमेशा से ही भुवनेश्वर की कमी खलती रही है। इनके जैसा स्विंग गेंदबाज आज तक टीम इंडिया में नहीं आया है और ऐसा लगता है कि शायद आएगा भी नहीं और इसी वजह से भुवनेश्वर कुमार पर सबकी निगाहें टिकी होंगी। अगर भुवनेश्वर कुमार इस ओडीआई में एक बार फिर से अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं और जो कि हमेशा करते ही हैं, हमेशा इनकी गेंदबाजी बहुत अच्छी रहती है, बहुत कम रन देते हैं और साथ ही विकेट भी निकालते हैं और कई बार तो अपनी स्विंग में बैट्समैन को फंसा लेते हैं। इसी वजह से दोस्तों हमें ऐसा लगता है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भुवनेश्वर कुमार भी जरूर अपना नाम जुड़वाएंगे और इसके बाद टीम इंडिया के लिए ये भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलेंगे। तो आप बताइए कमेंट करके कि आपको क्या लगता है ऐसा कौन सा और खिलाड़ी है जो कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इसी सीरीज से अपना नाम लेकर के जाएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।